चिकन स्टार्टर या चिकन स्नैक की रेसिपी ऐसी बनाएँगे जिसे आप बनाकर महीने भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। जब दिल चाहे इसे निकाल कर फ्राई करें और इसे एंजॉय कर सकते हैं। चिकन लेंगे, यहाँ पर मैंने Boneless Chicken ली हूँ साढ़े सात सौ ग्राम। इसे मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च डाल देंगे पाँच से छः क्रश की हुई, दही डाल लेना है दो बड़े चम्मच भरकर और नमक चिकन के हिसाब का डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब चिकन को मैरिनेट करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए ताकि चिकन पकने पर एकदम नर्म और मुलायम बनकर रेडी हो। चिकन मैरिनेट हो जाए तब हम इसे पका लेंगे। तो पैन में दो बड़े चम्मच भरकर तेल डाल देते हैं। मैरिनेट किया हुआ चिकन इसमें डाल देंगे। अब हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए चिकन को चलाते हुए हमें पका लेना है। इस तरह से मसालों का कच्चापन चला जाएगा। अब ढक देते हैं चिकन को और ढक कर इसे पका लेंगे करीब पंद्रह मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। चिकन पक कर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए, इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और चिकन को ठंडा कर लेते हैं। चिकन जैसे ही ठंडा हो जाए इसे ग्राइंडिंग जार में या फिर चॉपर में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चॉप कर लेते हैं। चिकन का अच्छा सा कीमा बन जाए इसके बाद इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। सारा कीमा इस प्लेट में निकाल लेंगे। तीन मीडियम साइज़ के आलू है जिसे मैंने बॉईल करके अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब पाउडर मसाले में इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर सफ़ेद मिर्च का पाउडर, एक चम्मच है गरम मसाले का पाउडर, दो चम्मच भरकर डाल देते हैं Chili Flakes, चार चीज़ क्यूब है इसे ग्रेट करके डाल देते हैं। ये करीब 50 से 60 ग्राम Cheese है। एक चौथाई कप इसमें Fresh Cream डाल देंगे या फिर आप घर के दूध की मलाई भी डाल सकते हैं। आलू के हिसाब का नमक इसमें डाल देते हैं करीब एक चौथाई चम्मच। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते इसमें डाल देते हैं। अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आलू और चिकन एकदम अच्छी तरह से मिक्स हो जाना चाहिए। सारी चीज़ें एकदम अच्छी तरह से जब मिक्स हो जाए तब हम थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेके इसके कबाब या कटलेट बना लेते हैं। अपनी मनचाही साइज़ के आप इसके कबाब बना सकते हैं। इस तरह से हम सारे malai chicken kabab को रेडी कर लेते हैं। इस कबाब को अब फेंटे हुए अंडे में डुबो लेंगे और फिर इस पर ब्रेड क्रम्ब कोट कर लेते हैं ताकि इस पर क्रिस्पी सी कोटिंग आ जाए। इस टाइम पर आप चाहें तो चिकन मलाई कबाब को फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं करीब एक महीने के लिए। तेल को मीडियम फ्लेम पर गरम कर सारे malai chicken kabab को अब मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से कबाब पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए इसके बाद इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी गोल्डन कलर आने तक इसे पका लेते हैं। सारा तेल ड्रेन करके कबाब को निकाल लेंगे। ये चिकन मलाई कबाब को हरी चटनी, टमाटो सॉस या अपने मनपसंद डिप के साथ आप सर्व कर सकते हैं।